Good afternoon to you all. देखें, छत्तीसवीं, छियासठवीं bpsc प्रतियोगिता परीक्षा के नोटिफिकेशंस आ चुके हैं। टेंटेटिव डेट दिसंबर के लास्ट, दिसंबर 2020 के लास्ट वीक में रखा गया है और निश्चित तौर पर आ, good afternoon to you all. Vikram sir, Roshan sir, good afternoon. देखिए, कोरोना के इस फेज में bihar लोक सेवा आयोग ने छियासठवीं bpsc मुख्य परीक्षा के नोटिफिकेशंस जारी किए। करीब करीब 600 के नियर अबाउट सीट्स हैं और दिसंबर 2020 के लास्ट वीक में प्रारंभिक परीक्षा संभावित है। और ऐसी स्थिति में देखा जाए तो आपके पास मुश्किल से तीन महीने के समय है। इस तीन महीने के समय के तीन महीने का समय कम भी नहीं होता और तीन महीने का समय बहुत ज्यादा भी नहीं होता। यह इस बात पर निर्भर करता है कि तीन महीने का समय कम होगा या तीन महीने का समय ज्यादा होगा, कि कहां तक आप अपने आप को एग्जामिनेशन के डिसिप्लिन में बांध करके मेहनत करते हैं और आपके मेहनत की दिशा क्या है। अक्सर मैं निदा फाजली को कोट करता हूं, मेरे फेवरेट शायर हैं, कि कभी-कभी हमने यूं ही अपने जी को बहलाया है, जिन बातों को खुद नहीं समझे औरों को समझाया है। सोशल मीडिया से लेकर, चूंकि अभी सारे संस्थान बंद हैं, इसलिए स्ट्रेटजी से लेकर के प्रोग्राम तक जितनी भी तैयारियां हो रही हैं, जितनी भी रणनीतियां डिस्कस की जा रही हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से की जा रही हैं। और अगर उस कंटेक्स्ट में बात करूं तो कुकुरमुत्ते की तरह सजेशन देने वाले फैलते चले जा रहे हैं और एक इंफॉर्मेशन पॉल्यूशन की स्थिति पैदा ले रही है। किस सजेशन को माने, किस सजेशन को ना माने, इसको लेकर के एक दुविधा की स्थिति पैदा हो रही है। और जब मैं कह रहा हूं कि कुकुरमुत्ते की तरह सजेशन देने वाले फैलते जा रहे, तो यहां पर ध्यान रखें कि मैं अपने को उसके बाहर नहीं रखता, हम लोग भी उसी दायरे में आते हैं। तो यहां पर जो चीज मैं सजेस्ट करना चाहूंगा आपको वह यह कि सुनो सबकी, करो अपने मन की। और सुनो सबकी, करो अपने मन की के बीच अगर आप देखें तो एक थिन लाइन है और एक गैप है। सुने हम सबकी, लेकिन सुनने के बाद हम गुने, और हमारे गुनने का आधार क्या होना चाहिए? हमारे गुनने का आधार होना चाहिए bpsc का सिलेबस और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के ट्रेंड को एनालाइज करें और ट्रेंड को एनालाइज करते हुए तब सजेशंस को उस ट्रेंड की कसौटी पर कसने की कोशिश करें। और जो सजेशन ट्रेंड की कसौटी पर खरे उतरते हैं उन सजेशंस को स्वीकार करें। जो सजेशन ट्रेंड की कसौटी पर खरे नहीं उतरते उस सजेशन को खारिज करने से आपको परहेज नहीं होना चाहिए, चाहे वो सजेशन किसी के द्वारा दिया गया। पहली चीज। दूसरी बात जो मैं कहना चाहूंगा वह मैं कहना चाहूंगा, वक्त का तकाजा है तूफान से जूझो, कब तक चलोगे किनारे किनारे। देखिए, there is no shortcut of success, सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। और एट द सेम टाइम मैं कहना चाहूंगा कि अगर शॉर्टकट के जरिए सफल होना चाहते तो हो सकता है सफलता किन्हीं को मिल जाए, लेकिन सफलता का वह तरीका, सफलता का वह रास्ता सस्टेनेबल नहीं होगा। वो सफलता का वह तरीका, सफलता की वह स्ट्रेटजी फुल प्रूफ स्ट्रेटजी नहीं होगी, हायर रिस्क वहां पर होगा और ऐसी स्थिति में सफलता की जितनी संभावना होगी उससे कहीं ज्यादा उसमें असफलता की संभावना होगी। और ये बातें मैं क्यों कह रहा, इसके माध्यम से मैं क्या कहना चाह रहा, तो इसके माध्यम से मैं तीन बातें कहना चाह रहा हूं। पहली बात जो मैं कहना चाह रहा हूं वह यह कि bpsc के लिए अगर 66th BPSC की तैयारी आप शुरू कर रहे हैं तो आपके पास एक इंटीग्रेटेड अप्रोच होना चाहिए, एक समेकित नजरिया आपके पास होना चाहिए। और वह समेकित नजरिया क्या हो, क्योंकि अच्छी तरह से आपको पता है कि bpsc के, ए, ए, bpsc जो लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा, लोक सेवा आयोग की परीक्षा होती है जिसको संयुक्त प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षा कहते, तो अगर आप देखें तो यह तीन चरणों में होती है। प्रारंभिक चरण जिसको Preliminary Test कहा जाता, दूसरा चरण है मुख्य परीक्षा मेंस, और तीसरा चरण है interview. तो अगर पीटी को अगर आप देखें तो bihar में पीटी के केवल एक पेपर होते हैं, सामान्य अध्ययन के पेपर, और उस सामान्य अध्ययन के पेपर में मल्टीपल चॉइसेज वाले प्रश्न होते हैं। 150 प्रश्न होते हैं, 150 अंक के प्रश्न होते। और सबसे महत्वपूर्ण चीजें जो हैं, पिछले कुछ वर्षों से मल्टीपल चॉइसेज के जो क्वेश्चंस के पैटर्न जो हैं उनमें बदलाव आपको दिखाई पड़ते। पहले इसमें केवल ए बी सी डी चार ऑप्शन होते थे, वर्तमान में अगर आप जाकर के देखें तो यहां पर पांच ऑप्शन होते थे, और पांचवा ऑप्शन जो होता है उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त सभी का ऑप्शन होता है। और मुझसे अगर पूछें तो यह सबसे खतरनाक ऑप्शन है पांचवा, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त सभी, क्योंकि, क्योंकि स्लाइड अगर आप मिस करेंगे तो आपके आंसर के गलत होने की संभावना बढ़ जाएगी। इस पांचवें ऑप्शंस ने प्रारंभिक परीक्षा की रणनीति में बदलाव की आवश्यकता को जन्म दिया है, और प्रारंभिक परीक्षा की रणनीति में जिस बदलाव की आवश्यकता को जन्म दिया है वह यह कि आज अगर आप लूसेंट और लूसेंट जैसे गाइड के जरिए bpsc की तैयारी करना चाहते हैं तो तैयारी की यह रणनीति सस्टेनेबल नहीं होने जा रही, सस्टेन नहीं कर रही, करने जा रही। हो सकता है कि उस आधार पर किसी के प्रारंभिक परीक्षा में हो जाए, लेकिन एक बात ध्यान रखेंगे कि रिस्क हमेशा बना रहेगा, और दूसरी बात ध्यान रखेंगे कि वहां अधिक से अधिक आप प्री क्वालिफाई कर सकते हैं, मेंस में करने के लिए आपके पास बहुत कुछ नहीं होने जा रहा।
तो पहला जो सजेशन मेरा है कि एक इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ bpsc की तैयारी शुरू करें, जिस इंटीग्रेटेड अप्रोच में इनिशियल स्टेज से लेकर लास्ट स्टेज तक प्रारंभिक परीक्षा की भी रणनीति के लिए स्पेस हो, मुख्य परीक्षा की रणनीति के लिए स्पेस हो, और तीसरा साक्षात्कार की रणनीति के लिए आपके पास स्पेस होना चाहिए। दूसरी बात यहां पर अब जो मैं कहना चाहता वह यह कि गाइड बुक, गाइड बुक को पढ़ने की बजाय और गाइड बुक के पीछे भागने की बजाय आवश्यकता इस बात की है कि ओरिजिनल टेक्स्ट तक पहुंचने की कोशिश करें। और जब ओरिजिनल टेक्स्ट तक पहुंचने की बात कर रहा तो मैं गाइड बुक को छोड़ने की बात नहीं कर रहा। लूसेंट आप पढ़ें, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो रिवीजन में काम आ सकता है। लूसेंट बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं कर सकता। और आज जिस तरह पांच ऑप्शन है और जिस तरह पांचवा ऑप्शन दिया जा रहा है, तो आप लेकर के चलें एटलीस्ट bpsc के 50% क्वेश्चन जो होते उनको सॉल्व करने में इस बेसिक अंडरस्टैंडिंग की महत्वपूर्ण और निर्णायक भूमिका होती। दूसरा कि प्रारंभिक परीक्षा को आप क्लियर कर ले तो प्रारंभिक परीक्षा के स्टेज को पार करने के साथ ऐसा नहीं है कि bpsc में आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता। जब मुख्य परीक्षा में आते हैं और आपकी पूरी की पूरी रणनीति bpsc की तैयारी के लिए प्रारंभिक परीक्षा केंद्रित रही है, तो जब प्रारंभिक परीक्षा में सफल होते मुख्य परीक्षा की तैयारी की दिशा में आप बढ़ते हैं तो वहां पर आपको अपने पैरों के नीचे की जमीन जो है खिसकती हुई दिखाई पड़ती। और अगर पैरों के नीचे की जमीन खिसकती हुई दिखाई पड़ती है तो उसका प्राइम रीजन यह है, उसका प्रमुख कारण यह है कि आपने प्रारंभिक परीक्षा की जो तैयारी की है गाइड बुक को आधार बना करके, जो जिसके कारण एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग लैक कर रहे हैं आप। तो अगर बेसिक अंडरस्टैंडिंग को आपको डेवलप करना है, और ये चीजें interview में भी अहम रोल प्ले करेंगी, तो अगर बेसिक अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करना है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा पर्याप्त समय है, एनसीईआरटी की बुक को अनिवार्यतः पढ़ें, अनिवार्यतः आपको पढ़नी चाहिए। और दूसरी चीज, इस बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ-साथ जो आपकी तैयारी की दिशा है, तैयारी की दिशा में एक्यूरेसी हो, वह सही हो, इसके लिए आवश्यकता इस बात की है कि पूरी की पूरी तैयारी की प्रक्रिया में प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा के क्वेश्चन पेपर आपके साथ मौजूद हो और आप लगातार उस क्वेश्चन पेपर को देखने की कोशिश करें। जिस टॉपिक को पढ़ रहे हैं उस टॉपिक पर क्या प्रश्न पूछे जा रहे, प्रश्न पूछे जाने की फ्रीक्वेंसी क्या है, इसको आप आइडेंटिफाई करने की कोशिश करें।
आप यह इमेजिन करने की कोशिश करें कि अगर इस टॉपिक पर ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते तो आगे क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं, किस प्रकार के प्रश्न यहां से पूछे जा सकते हैं। और तीसरी बात वह यह कि जिस टॉपिक पर प्रश्न के पूछे जाने की फ्रीक्वेंसी अपेक्षाकृत ज्यादा है, वहां पर आपको थोड़ा सा डेप्थ में जाना होगा, जहां से प्रश्न पूछे जाने की फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी कम है वहां पर बहुत ज्यादा डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं। अगर आप इस तरीके से अपनी तैयारी को लेकर बढ़ते हैं तो पहली चीज आप यह आइडेंटिफाई करने की स्थिति में होंगे कि आपकी तैयारी की दिशा सही है या नहीं। दूसरा, आप यह आइडेंटिफाई करने की स्थिति में होंगे कि जो सोर्स मटेरियल आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो सोर्स मटेरियल सफिशिएंट है या नहीं। और अगर आपको लगता है कि नहीं सोर्स मटेरियल सफिशिएंट है, अगर आपको लगता है आपकी तैयारी की दिशा सही है, तो उस स्थिति में आप विश्वास करें आपका कॉन्फिडेंस लेवल बेहतर होगा। और अगर आपका कॉन्फिडेंस लेवल बेहतर होता है तो उसी स्थिति में आप हमेशा एग्जामिनेशन हॉल में प्लस, प्लस टेन परसेंट परफॉर्म करने की स्थिति में होंगे। जो आप परफॉर्म करने का एक्सपेक्ट करते हैं, जिस परफॉर्मेंस का एक्सपेक्टेशन आपका है उससे टेन परसेंट करने की स्थिति में होंगे। और अगर ये चीजें आपके पास नहीं है तो टेन परसेंट आप माइनस की स्थिति में होंगे। और इस तरह से डिफरेंसेस जो क्रिएट होता है वो ट्वेंटी परसेंट का डिफरेंसेस क्रिएट होता हुआ आता। तो अगर इस कंटेक्स्ट में देखें, इसलिए मैंने आपसे कहा कि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता। अगर आप सफल होना चाहते हैं तो उस स्थिति में शॉर्टकट को के रास्ते को अपनाते हुए, शॉर्टकट को अपनाते हुए रिस्क को मैक्सिमाइज करने से ज्यादा बेहतर है कि हम दस परसेंट ज्यादा मेहनत करें लेकिन वहां पर हम रिस्क को मिनिमाइज कर दें। और इसके कंटेक्स्ट में देखें, मैं श्रीकांत वर्मा को कोट करना चाहूंगा, वक्त का तकाजा है तूफान से जूझो, वक्त का तकाजा है तूफान से जूझो, कब तक चलोगे किनारे किनारे। और यहां पर एक बात और मैं कहना चाहता हूं, bpsc का करेंट एग्जामिनेशन पैटर्न जो है, चाहे वो प्री का हो चाहे वो मेंस का हो, कब तक कंटिन्यू करेगा इसके बारे में दावे के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता। और अगर इसके बारे में दावे के साथ नहीं कहा जा सकता है तो कल जब bpsc का एग्जामिनेशन पैटर्न चेंज करेगा, मुख्य परीक्षा की पद्ध-, पद्धति में बदलाव लाए जाएंगे, तो ऐसी स्थिति में नई पद्धतियां आपके लिए थोड़ी सी मुश्किल होंगी।
ये एंटिसिपेट मैं कर सकता हूं यूपीएससी के पैटर्न में आने वाले चेंजेज के हिसाब से, यूपीपीएससी के पैटर्न में आने वाले चेंजेज के हिसाब से। और इसके पर्सपेक्टिव में अगर मुझसे पूछें तो चूंकि छियासठवीं bpsc परीक्षा वह पुराने पैटर्न पर हो रही है, तो यह आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इस गोल्डन अपॉर्चुनिटी को आप इनकैश करवाने की कोशिश करें। इस गोल्डन अपॉर्चुनिटी को आप अपने हाथों से बाहर नहीं निकलने दें, यह मेरा सजेशन होगा। और करेंट जो bpsc का एग्जामिनेशन पैटर्न है, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि यदि आप विजन के साथ मेहनत करते, यदि विजन के साथ आप काम करते हैं, तो शायद ये दुनिया का सबसे आसान एग्जाम है। किसी भी दूसरे पीसीएस की तुलना में यह एग्जामिनेशन जो है वह आपको अपेक्षाकृत आसान है। वैसी स्थिति में आप, आपके क्वालिफाई करने की संभावना अपेक्षाकृत ज्यादा होगी। और इसलिए बंधु, मेरा आपके साथ मैसेज है, मेरा मैसेज आपके लिए यह है कि try to get what you like, try to get what you like, else you will be forced to like what you get. अब अगर इसके पर्सपेक्टिव में मैं बात करूं तो आगे मैं कहना चाहूंगा, एक बार मैं ब्रीफ करना चाहूंगा एक मोटा मोटी bpsc के क्वेश्चन पेपर को अगर आप देखें तो करीब करीब आप लेकर के चलें 150 प्रश्न इसमें जो पूछे जाते तो लगभग 40 से 42 प्रश्न, कभी 40 भी हो सकता, कभी वो 44 भी हो सकता, कभी 45 भी हो सकता। तो अगर मैं कहूं तो 42 प्लस माइनस प्रश्न जो हैं हिस्ट्री सेक्शन से bpsc में रहते और ये जो 40 प्लस माइनस प्रश्न हिस्ट्री सेक्शन से रहते, अगर इनमें देखें तो एंशिएंट इंडिया सेक्शन से करीब करीब 6 से 7 प्रश्न रहते, मिडावल इंडिया सेक्शन से अगर आप देखें तो 6 प्रश्न के आसपास यहां से रहते, मॉडर्न इंडिया से देखें तो करीब करीब 18 से 20 प्रश्न यहां से रहते, और इन तीनों के कंटेक्स्ट में अगर देखें तो 10 से 12 क्वेश्चन bihar स्पेसिफिक होते जो एंशिएंट, मिडावल या मॉडर्न में बिखरे पड़े होते। और इस तरह से हिस्ट्री सेक्शन करीब करीब अगर आप लेकर के चलें तो नियर अबाउट 28-29% ऑफ क्वेश्चन पेपर को यह कवर करता हुआ आता। और अगर यह इतने को कवर करता है तो इसका मतलब यह है कि हिस्ट्री सेक्शन को हमें अपनी तैयारी की रणनीति में अपेक्षाकृत अधिक अहमियत देनी होगी, अपेक्षाकृत अधिक ऊर्जा खर्च करनी होगी। हिस्ट्री सेक्शन के लिए आप जो कुछ पढ़ रहे हैं, एनसीईआरटी को अनिवार्यतः पढ़ें। तीनों एनसीईआरटी जो पुरानी वाली है, रामशरण शर्मा जी वाली, सतीश चंद्रा जी वाली, विपिन चंद्रा जी वाली, तीनों पुरानी एनसीईआरटी पढ़ें। और तीनों पुरानी एनसीईआरटी के अलावा इम्तियाज अहमद सर की जो बुक है bihar के इतिहास और भूगोल पर, तो bihar पर जो इम्तियाज अहमद सर की बुक है उसको आप अनिवार्यतः पढ़ें। और इतना पढ़ने के बाद अगर आप लुसेंट देखना चाहते लुसेंट ऐड ऑन कर लें, किसी दूसरी बुक को देखना चाहते किसी दूसरी बुक को ऐड कर लें, और क्वेश्चन बैंक प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को जरूर आप ऐड ऑन करें। और यहां पर मेरी बात ध्यान रखिएगा, प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को आपको देखना नहीं है, प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को आपको पढ़ना है। अगर पढ़ने वाले अप्रोचेज के साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को आप देखेंगे तो उस स्थिति में एक बेटर अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, एक बेटर अप्रोच डेवलप होगा, बेटर एप्लीकेशन डेवलप होगा। और देखने का मतलब है अगर प्रश्न कुछ पूछा जा रहा तो ए ऑप्शन होगा तो क्यों होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, बी ऑप्शन होगा तो क्यों होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, सी ऑप्शन होगा तो क्यों होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, डी ऑप्शन होगा तो क्यों होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा, ई ऑप्शन होगा तो क्यों होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा। मतलब ऐसा नहीं कि आपको आंसर मिल जा रहा है तो अगले प्रश्न पर मूव कर जाए, पांचों के पांचों ऑप्शन को आपको अप्रोच करना है। और अगर इस तरीके से आप मूव करते तो आपकी अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप करेगी, आपका एप्लीकेशन भी डेवलप करेगा, और अंडरस्टैंडिंग और एप्लीकेशन के डेवलप करने की स्थिति में आप कंफर्टेबल पोजीशन पर होंगे। इस अप्रोचेज के साथ आपको हिस्ट्री सेक्शन को कवर करना चाहिए। हिस्ट्री के बाद मूव करें, दूसरा सेक्शन है इंडियन पॉलिटी सेक्शन। आप bpsc का Trend & Analysis हमने जो bpsc point Sarthak Samwad BPSC point जो है टेलीग्राम लिंक, उस पर एक सेक्शन हमने उपलब्ध करवाया है। अगले तीन चार दिनों में हर सेक्शन के Trend & Analysis वहां पर उपलब्ध होंगे। तो मैं सजेस्ट करूंगा वो Trend & Analysis, आप हमसे जुड़ते हैं आप हमसे नहीं जुड़ते हैं मैटर नहीं करता, वह Trend & Analysis जो है वह आपको गाइड काम गाइडिंग प्रिंसिपल का काम करेगा, और वह Trend & Analysis आपको लगातार इस बात का संकेत देगा कि आपको क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए। ये सेंस जो है आप उस Trend & Analysis के आधार पर डेवलप कर सकते हैं। इंडियन पॉलिटी सेक्शन के लिए अगर आप देखें तो मैं सजेस्ट करूंगा इंडियन पॉलिटी के लिए एनसीईआरटी अनिवार्यतः पढ़ें, ठीक है। और एनसीईआरटी के अलावा अगर आप इंडियन पॉलिटी सेक्शन के लिए देखना चाहते तो फिर मैं सजेस्ट करूंगा अपार्ट फ्रॉम एनसीईआरटी, क्योंकि मुझे लगता कि अगर लक्ष्मीकांत आप पढ़ना चाहते तो जो Trend & Analysis हमने दे रखा है उस Trend & Analysis में कहां पर ज्यादा प्रश्नों की फ्रीक्वेंसी रही है इसकी विस्तार से चर्चा है, उसको आधार बना करके आप लक्ष्मीकांत को अप्रोच कर सकते हैं। अदरवाइज आपके पास लूसेंट मौजूद है, आपके पास प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर मौजूद हैं, उसको आधार बना करके काम करें। और यहां पर इस पूरी की पूरी चर्चा के क्रम में मैं इस बात पर जोर देना चाहूंगा कि bihar में प्रारंभिक परीक्षा में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों के ओरिएंटेशन को देखें, जनरल स्टडीज की ओर उनका ओरिएंटेशन कम होता है, जनरल नॉलेज की ओर उनका ओरिएंटेशन कंपैरेटिवली ज्यादा होता है। और जनरल नॉलेज की ओर उनका ओरिएंटेशन ज्यादा होता है। तो इसके माध्यम से मैं यह कहना चाहता आपको वनडे एग्जाम की तैयारी करने वाले जो लोग होते हैं और वनडे एग्जाम में जिस प्रकार के जीके बेस्ड प्रश्न पूछे जाते उसकी झलक आपको bpsc के पेपर में भी दिखाई पड़ेगी। और शायद यही कारण है कि कम से कम प्री एग्जामिनेशन में, bpsc के प्री में वनडे एग्जाम की तैयारी करने वाले, बैंक, रेलवे इसकी तैयारी करने वाले जो लोग हैं, एसएससी की जो तैयारी करने वाले लोग हैं, वो थोड़े से कंफर्टेबल पोजीशन पर होते और वो प्रारंभिक परीक्षा को मुश्किल बनाते हैं। लेकिन एक बार जब प्री के स्टेज को वो क्रॉस करते तो उनके सामने मुश्किलें बड़ी होती हैं और मुख्य परीक्षा को वे जो कॉम्पिटेंट कैंडिडेट हैं उनके लिए आसान बनाते हुए आते। तो अगर इसके कंटेक्स्ट में देखें तो इंडियन पॉलिटिक्स सेक्शन से भी 12 से 14 प्रश्न पूछे जाते हैं और मोटा-मोटी जाकर के देखें अगर आपने माइन्यूटली यहां से काम किया है तो अगर 14 प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो 11-12 प्रश्न तक आप आसानी से पहुंच सकते। तीसरा सेक्शन है इकोनॉमी सेक्शन, जहां से 15 से 16 प्रश्न पूछे जाते हैं और इकोनॉमी सेक्शन से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनमें अगर आप देखें तो 15 से 16 क्वेश्चन जो हैं यहां से, इनमें लगभग 10 से 11 क्वेश्चन जो है भारतीय अर्थव्यवस्था से पूछे जाते। कई बार फैक्चुअल इंफॉर्मेशन यहां से पूछे जाएंगे, कई बार टर्मिनोलॉजी से उठा करके प्रश्न पूछे जाएंगे, कई बार जो है इंडियन इकोनॉमी का एक मोटा मोटी हिस्टोरिकल इवैल्यूएशन जो है इंडियन इकोनॉमी और इकोनॉमी के डिफरेंट सेक्टर जो है वहां से उठा करके जीके बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। 5 से 6 क्वेश्चन जो है वो bihar की इकोनॉमी स्पेसिफिक प्रश्न यहां से पूछे जाते। और इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सजेस्ट करूंगा जो पुस्तकें आपके लिए उपयोगी हो सकती हैं, एनसीईआरटी के अलावा प्रतियोगिता दर्पण का जो अर्थव्यवस्था, भारतीय अर्थव्यवस्था अतिरिक्तांक है, वह लूसेंट आप पिक करना चाहे, वह दो में से जिसको पिक करना चाहे। तीसरा, प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को अनिवार्यतः आधार बनावे।
और इकोनॉमी सेक्शन के लिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको हर हालत में bihar से related current development, Indian economy से रिलेटेड करंट डेवलपमेंट को करने की आवश्यकता महसूस होगी। और उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मोटा मोटी bihar का जो इकोनॉमिक सर्वे है उसकी ब्रीफिंग, bihar का जो बजट है bihar सरकार का उसकी ब्रीफिंग, अपार्ट फ्रॉम that जाकर के देखें bihar सरकार की विभिन्न आर्थिक सामाजिक विकास से संबंधित योजनाएं जो हैं वो योजनाएं आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। एट द सेम टाइम केंद्र सरकार के परिप्रेक्ष्य में भी इसको आधार बना सकते हैं। और इन करंट स्पेसिफिक चीजों को कवर करने के लिए <coughs> मैं यह सजेस्ट करना चाहूंगा, कोई भी स्टैंडर्ड मैगजीन, प्रतियोगिता दर्पण को पिक करना चाहें आप, क्रोनिकल को पिक करना चाहें, या कई बार मतलब उतना नाम तो मुझे नहीं याद है, विक्रम सर हैं, रोशन सर हैं, वो डिटेल में आपको डिस्कस करेंगे श्रेष्ठी परीक्षा और किसका किसका वो आता रहता है, आप उनको कवर करें वहां से। चौथा कंटेक्स्ट से एरिया है ज्योग्राफी का एरिया है, जहां 25 से 26 प्रश्न पूछे जाते हैं। विक्रम सर अभी थोड़ी देर में आपके साथ चर्चा करेंगे। इन 25 से 26 प्रश्नों में करीब करीब 18 से 22 प्रश्न जो हैं वो भारत की ज्योग्राफी से पूछे जाते हैं और करीब करीब 6 से 7 प्रश्न जो हैं bihar के भूगोल से पूछे जाते हैं। और यहां पर बार-बार इस चीज पर मैं जोर दे रहा, ये जो इंटरनल कॉन्फ़िगरेशन है डिफरेंट सेक्शन के बीच जीएस के पेपर में और डिफरेंट सेक्शन में भी सब सेक्शन के बीच जो इंटरनल कॉन्फ़िगरेशन है उसमें उतार चढ़ाव साल दर साल चलता रहता है, तो उसके लिए मेंटली तैयार रहें और यहां पर एक मोटा मोटी आइडिया देने की कोशिश की। ये प्रश्न जो पूछे जाते फिजिकल से भी होंगे, ये प्रश्न जो पूछे जाएंगे ह्यूमन ज्योग्राफी से भी होंगे, ये प्रश्न आपको इकोनॉमिक ज्योग्राफी से भी होंगे, ये प्रश्न आपको वर्ल्ड ज्योग्राफी से भी होंगे। हाँ, जो जनरलिस्ट अप्रोच जो है वह यहां पर ज्यादा डोमिनेट करेगा। सामान्य विज्ञान में अगर आप जाकर के देखें, यहां पर इस बात को ध्यान रखें, हिस्ट्री सेक्शन के बाद कोई दूसरा सेक्शन अगर महत्वपूर्ण है ट्रेडिशनली तो वो है ज्योग्राफी सेक्शन, जहां पर करीब करीब आप लेकर के चलें नियर अबाउट 18 टू 20% ऑफ क्वेश्चंस जो है ज्योग्राफी सेक्शन से पूछे जाते हैं, इसलिए ज्योग्राफी सेक्शन पर भी आपका प्रॉपर फोकस होना चाहिए। नेक्स्ट, सामान्य विज्ञान खंड से देखें तो नियर अबाउट 20 प्रश्न के आसपास सामान्य विज्ञान से पूछे जाते।
फिजिक्स से करीब करीब तीन प्रश्न, केमिस्ट्री से चार प्रश्न और बारह तेरह प्रश्न जो हैं वो आपको बायोलॉजी से उठा करके पूछे जाते। अगर इसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से लूसेंट वाला जो है वो आपके लिए उपयोगी है, लूसेंट का सामान्य विज्ञान वाला सेक्शन। लेकिन यहां पर मैं सजेस्ट करूंगा कि एनसीईआरटी की साइंस एंड टेक वाला जो सेक्शन है उसको अनिवार्यता पढ़ें, क्योंकि कुछ प्रश्न वहां से भी आपको लगातार मिलेंगे। और साइंस एंड टेक वाला सेक्शन एनसीईआरटी का अगर आपका पढ़ा हुआ है, बायो वाला स्पेसिफिक सेक्शन अगर पढ़ा हुआ है, तो साइंस से पूछे जाने वाले प्रश्नों को लेकर आप कंफर्टेबल ज्यादा होंगे। अपार्ट फ्रॉम that देखें, मेंटल जो एबिलिटी सेक्शन है वहां से दस क्वेश्चन फिक्स, और यहां पर इस चीज को ध्यान रखें, मतलब हर आदमी की तैयारी की अपनी अपनी स्ट्रेटजी होती है, हर आदमी का स्ट्रेंथ और वीकनेस ज्यादा होता है। जैसे मैं जिस समय bpsc दिया करता था, दो ही बार देने का मौका मिला, और मतलब ओवरऑल जीएस में अगर मैं कहूं तो मेरा ज्योग्राफी सेक्शन और मेरा साइंस वाला सेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं परेशान करता था हमें, अनकंफर्ट वहां फील होता था, कभी कंफर्ट फील नहीं किया। तो उस स्थिति में हमने जो अपने लिए रणनीति तैयार की थी, और ध्यान रखेंगे हर इंडिविजुअल की रणनीति अलग-अलग होगी, हमने यह देखा कि ज्योग्राफी वाले सेक्शन में कौन-कौन सा सब सेक्शन है जिसको हम आसानी से रिस्पॉन्ड कर सकते। तो मुझे लगा इकोनॉमिक ज्योग्राफी को हम आसानी से रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, ह्यूमन ज्योग्राफी को आसानी से रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, और थोड़ा बहुत कह लें वर्ल्ड और फिजिकल ज्योग्राफी की कुछ चीजें थी जहां पर रिस्पॉन्ड कर सकते थे, उसको हमने कवर किया, रेस्ट को हमने छोड़ दिया। साइंस में हमने देखा क्या हम कवर कर सकते, क्या नहीं कवर कर सकते। तो मतलब कई बार देखे साइंस खराब होने के बावजूद सुकून महसूस होता कि हमारा साइंस खराब था तब भी आर्किमिडीज का सिद्धांत और न्यूटन का लॉ आज भी जानता। कम से कम इस मामले में उन बच्चों से बेहतर स्थिति है जिन्होंने बीएससी और एमएससी किया है और न्यूटन के लॉ में भी गड़बड़ा जाते हैं और आर्किमिडीज के सिद्धांत में भी गड़बड़ा जाते हैं। तो अगर आप देखें तो वहां पर जो चीज करता था, दर्पण लेंस में जरूर करता था। दूसरा अगर बात करूं रसायन शास्त्र के रसायन के कंटेक्स्ट में और बायो के कंटेक्स्ट में, तो बायो के कुछ एरिया को आइडेंटिफाई हमने कर लिया था जहां से कर सकते थे, और हमारी कोशिश होती थी कि कम से कम ज्योग्राफी सेक्शन से आठ से दस क्वेश्चन अपने लिए सेव कर लूं, आठ से दस क्वेश्चन बायो में सेव कर लूं। लेकिन यहां पर जो पिछड़ते थे तो उसको मैं कंपनसेट करने की कोशिश करता था पॉलिटी सेक्शन से, इकोनॉमी सेक्शन से, हिस्ट्री सेक्शन से, मेंटल एबिलिटी सेक्शन से। मेंटल एबिलिटी के बारे में बतला दूं, हम लोगों के समय चौदह पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते थे और उन्होंने एवरेज दो बार दिया, दोनों बार ग्यारह से बारह प्रश्न मेरे मेंटल एबिलिटी में सही थे। जबकि सामान्यतः जो ह्यूमैनिटीज के बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं, उन मेंटल एबिलिटी में उनको परेशानियां होती है, दो तीन चार तक जाते जाते दम उखड़ने लगता उनका। अगेन करेंट सेक्शन में देखें तो करीब करीब करेंट सेक्शन से 25 से 26 प्रश्न पूछे जाते और वहां पर जो ओरिएंटेशन होता है वह ओरिएंटेशन जो है जनरल नॉलेज स्पेसिफिक होता है। कौन सा पुरस्कार किनको मिल रहा है स्पोर्ट्स से, नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर प्राइज के कंटेक्स्ट में जो डिफरेंट सेक्शन उभर करके सामने आ रहे, जो जीके बेस्ड डेवलपमेंट, कहां पर सत्ता परिवर्तन होता है, कौन राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, किससे जुड़े हुए हैं, इस तरह के प्रश्न यहां से ज्यादा पूछे जाते हैं, जिसको डिटेल में हमने Trend Analysis में चर्चा की है आपके साथ। और अगर आप देखें तो bihar 150 प्रश्नों में 25 से 26 प्रश्न होते हैं जो bihar स्पेसिफिक होते, चाहे वो इकोनॉमी से संबंधित हो, चाहे वो पॉलिटी से संबंधित हो, चाहे वो हिस्ट्री से संबंधित हो, चाहे वो ज्योग्राफी से संबंधित हो, इतने प्रश्न bihar स्पेसिफिक होते हैं। तो एक मोटा मोटी आइडिया मैंने आपको देने की कोशिश की और मोटा मोटी आइडिया देते हुए हमने ये बतलाने का प्रयास किया कि आप अगर देखें तो यहां पर इंटरनल कॉन्फ़िगरेशन जो 150 प्रश्नों का है वो किस प्रकार का है, उसका हर सेक्शन का इंटरनल कॉन्फ़िगरेशन क्या है, उसको हमने आपके साथ डिस्कस किया और फिर हमने आपके साथ चर्चा की। और चर्चा करते हुए हमने बतलाया कि Indian history section, geography section और करेंट सेक्शन जो है, अगर इन तीन सेक्शन को आप प्रॉपरली फोकस करने की कोशिश करते तो मोटा मोटी आप लेकर के चले 90 क्वेश्चन आप आसानी से अप्रोच करने की स्थिति में होंगे। और इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूंगा, एक बार फिर से मैं अपनी बातें कहना चाहूंगा, वह यह कि बुक रीडिंग मस्ट है, there is no shortcut of success. Text पढ़ें, गाइड रिवीजन के काम आता है, गाइड का इस्तेमाल रिवीजन बुक के रूप में करें, लेकिन टेक्स्ट और क्वेश्चन बैंक हमेशा आपके फोकस में होना चाहिए। अब आपके मन में यह प्रश्न उठता होगा कि Saarthak Samwad आपके लिए किस प्रकार हेल्पफुल हो सकता, हम किस प्रकार मदद कर सकते। देखें, आप हमारे पास आएंगे, हम आपको ये नहीं कहेंगे कि हम आपको एसडीएम बना देंगे। आप हमारे पास आएंगे, हम आपको ये नहीं कहेंगे कि हम गारंटी लेते हैं कि आपको सफलता दिलवा ही देंगे, लेकिन हम आपको यह जरूर कहेंगे कि आपको जहां पर हमारी जरूरत महसूस होगी हम आपको उपलब्ध मिलेंगे।
हम आपको यह जरूर करेंगे, कहेंगे कि प्री से लेकर के interview तक मार्गदर्शन की कमी हम नहीं होने देंगे। हम यह जरूर आपको एश्योर करेंगे कि दो चीजें Saarthak Samwad आपको एश्योर करेगा। एक, क्वालिटी गाइडलाइन, क्वालिटी मटेरियल्स की उपलब्धता। और मैं आपको इंश्योर करता हूं, there will be no alternative of quality. गुणवत्ता का कोई विकल्प नहीं होता और हमारा विकल्प नहीं होगा, ये मैं इंश्योर करता हूं। जो बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं interview प्रोग्राम में, मेंस प्रोग्राम में, ठीक है, आप उनसे फीडबैक ले सकते हैं, उनसे आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, या जो हमसे जुड़े बच्चे सेलेक्ट हुए हैं आप उनसे बात कर सकते हैं। क्वालिटी और कमिटमेंट लेवल पर हमारे अल्टरनेटिव नहीं। और दूसरी चीज, हम स्मार्ट स्टडी में विश्वास करते हैं, मतलब बैल की तरह मेहनत करने की बजाय हम क्वालिटी मेहनत पर ज्यादा फोकस करते, क्वालिटी वर्क पर ज्यादा फोकस करते, मेहनत की दिशा को कैसे निर्धारित किया जाए, एक्यूरेसी वहां पर कैसे मेंटेन किया जाए, हमारा फोकस वहां पर होता है। और एक्यूरेसी मेंटेन करते हुए हम अपेक्षाकृत कम मेहनत पर बेटर रिजल्ट के लिए आपके साथ काम करते हैं। आपका सिलेक्शन होता है या आपका सिलेक्शन नहीं होता, ये हमारे लिए सेकेंडरी है, ये हमारे लिए प्राइमरी नहीं है। हमारे लिए प्राइमरी यह है कि आप अपना बेस्ट दे पा रहे हैं या नहीं दे पा रहे, और उस बेस्ट के देने में अगर आप हमारी मदद लेना चाहते तो हम उस संदर्भ में आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं या नहीं। लास्टली मैं अपनी बातों को समाप्त करना चाहूंगा, और मैं अपनी बातों को समाप्त पॉइंट फॉर्म में करना चाहूंगा, वह यह कि 66 bpsc के लिए आपके पास इंटीग्रेटेड अप्रोच होना चाहिए, इंटीग्रेटेड विजन के साथ काम करें। प्री स्पेसिफिक होकर के विजन नहीं होना चाहिए, प्री, मेंस और interview तीनों के लिए आपके पास विजन होना चाहिए और तीनों में कोई इनहेरेंट कंट्राडिक्शन नहीं है। दूसरी बात जो मैं कहना चाहूंगा वह यह, there is no shortcut of success. क्योंकि अगर मोक्ष चाहिए, अगर स्वर्ग जाना चाहते हैं तो उसके लिए मरना पड़ेगा, बिना मरे आज तक कोई स्वर्ग नहीं पहुंच पाया है।
तीसरी बात जो मैं कहूँगा वह यह, बुक रीडिंग, टेक्स्ट रीडिंग करें। हो सकता है बिना टेक्स्ट रीडिंग के प्री क्वालिफाई कर जाएँ, लेकिन आप ध्यान रखें मेंस और interview में आप कभी कॉन्फिडेंस गेन नहीं करेंगे अगर आपने प्रॉपर टेक्स्ट रीडिंग नहीं किया है। और, और बिना टेक्स्ट रीडिंग के आपके प्री की तैयारी भी सस्टेनेबल नहीं होगी। प्री की तैयारी भी आपको आपकी सफलता को लेकर एश्योर करने की स्थिति में नहीं होगी। चौथी चीज जो मैं कह रहा, मैं यह नहीं कह रहा कि आप गाइड मत पढ़ें, गाइड आप पढ़ें, लेकिन गाइड का रोल सपोर्टिव होना चाहिए, गाइड का रोल प्राइमरी नहीं होना चाहिए। और गाइड रिवीजन में रोल प्ले करे, ना कि गाइड हमारा प्राइम बेसिस बन जाए। पांचवी चीज जो इसके कंटेक्स्ट में मैं कहना चाहूँगा वह यह कहना चाहूँगा, क्वेश्चन बैंक को अपनी स्ट्रेटजी का पार्ट एंड पार्सल बनाएँ। क्वेश्चन बैंक आपकी स्ट्रेटजी के सेंटर में होना चाहिए और उसको आधार बना करके काम करना होगा चाहिए आपको। छठी चीज जो मैं कहूँगा वह यह कि हमारी जो अपनी प्राथमिकताओं को निर्धारित करें। सफलता आसानी से नहीं मिलती और सफलता इतनी मुश्किल भी नहीं है कि नहीं मिल सके। हां, सफलता के लिए कोशिश करनी होती है, सही दिशा में कोशिश करनी होती है और सफलता के लिए कोचिंग जरूरी हो ये भी कोई आवश्यक नहीं। सफलता के लिए अहम है मार्गदर्शन। वह कोचिंग के साथ भी मार्गदर्शन मिल सकता, वह कोचिंग के बिना, कोचिंग के बिना भी मार्गदर्शन मिल सकता है और हो सकता है कोचिंग ज्वाइन करने के बावजूद आपको वह मार्गदर्शन उपलब्ध नहीं हो। इसलिए महत्वपूर्ण मार्गदर्शन है, महत्वपूर्ण कोचिंग नहीं है। और एक चीज मैं कहूँगा, फिर मैं अपने कलीग को दूँगा, अपने टीम मेंबर को दूँगा। एक बात और मैं कहना चाहूँगा, वह यह कहना चाहूँगा कि हमारी जो क्लासरूम स्ट्रेटजी होती है, हमारी जो क्लास, आ, में अप्रोच होता है प्री के लिए भी, फाउंडेशन बैचेज के लिए भी, उसमें हम बेसिक अंडरस्टैंडिंग को सेंटर में रखते हैं और बेसिक अंडरस्टैंडिंग को सेंटर में रखते हुए तब हम आगे बढ़ते हैं। और अगर बेसिक अंडरस्टैंडिंग को सेंटर में आप रखते हैं, बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी डेवलप है, तो फैक्ट को उस अंडरस्टैंडिंग से कनेक्ट करके आप आसानी से कैरी ऑन कर सकते, रटने की मजबूरी नहीं रह जाती। लेकिन अगर बेसिक अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो ऐसी स्थिति में रटना आपकी मजबूरी होगी, रटने के आपके पास कोई विकल्प नहीं होगी। क्लियर?
यहां तक में अगर आप में से कोई भी कोई क्वेरी करना चाहता तो आप क्वेरी कर लें, मैं रिस्पॉन्ड कर देता हूं। किसी भी प्रकार का प्रश्न, कोई भी दुविधा आपकी हो। नहीं?